Hello and welcome back guys. आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि अगर कोई पर्सन हमारी Website या लैंडिंग पेज के ऊपर आता है और आने के बाद अगर वो किसी कंटेंट को कॉपी करता है, जैसे कि आप देख सकते हो मेरे लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर, मान लिया मैं यहाँ पर आता हूँ और मैं इस पर्टिकुलर कंटेंट को कॉपी करता हूँ अगर, तो मैं चाहता हूँ कि ये वाली एक्टिविटी किसी भी यूज़र की मैं एज इवेंट ट्रैक कर पाऊँ GA4 के अंदर। और केवल ये नहीं कि किसी ने हमारे Website या लैंडिंग पेज से किसी कंटेंट को कॉपी किया है, केवल इतना ही नहीं, हम ये भी ट्रैक कर सकते हैं कि जो कंटेंट कॉपी किया गया है वो कंटेंट कौन सा है। चलिए शुरू करते हैं इस चीज़ को। और इसके लिए सबसे पहले डेटा लेयर में हम इवेंट पुश कर पाएँ उसके लिए हमें एक कस्टम जो इवेंट लिसनर है उसको यूज़ करना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ GTM के ऊपर आ जाऊँगा और मैं जाऊँगा टैग्स के ऊपर, ठीक है। हमें एक कस्टम टैग जो है, कस्टम HTML tag जो है वो फायर करना पड़ेगा सबसे पहले। तो मैं यहाँ पर आ जाऊँगा कस्टम HTML और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कॉपी टेक्स्ट, ठीक है। और टैग कॉन्फ़िगरेशन में हम लोग जाएंगे और मैं जाऊँगा कस्टम HTML में, और यहाँ पर आप लोगों के लिए मैंने ये कोड जो है ऑलरेडी निकाल के रखा हुआ है। ये कोड मैं इस बार डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहाँ से ले सकते हैं। और इसके लिए आपको एक बार वीडियो को लाइक तो ज़रूर करना पड़ेगा। तो मैं इसको कॉपी कर देता हूँ यहाँ से। This is the custom code जिसे हमें यहाँ पर मेंशन करना है, तो मैं इसको यहाँ पुट कर दूंगा, नीचे आऊँगा और इसको हमें ऑल पेजेस के ऊपर फायर करना है। फाइन, मैं सेव कर दूंगा यहाँ पर। और इसके बाद ये सही तरीके से काम कर रहा है या नहीं, इसके लिए हमें प्रीव्यू एंड डिबग में जाना पड़ेगा ताकि हम देख सकें कि डेटा लेयर में हमें इवेंट जो है वो दिख रहा है या नहीं दिख रहा है। तो मैं यहाँ आ जाऊँगा प्रीव्यू एंड डिबग मोड में। बहुत ही क्विक ट्यूटोरियल है ये, जैसे जैसे मैं करता जा रहा हूँ अगर आप फॉलो करते जाएंगे तो आपको भी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। मैं इसको कंटिन्यू कर दूंगा, यहाँ पर मैं वापस आता हूँ एंड now मैं कुछ कॉपी करता हूँ, ठीक है। तो इसको अगर मैं एक बार के लिए कॉपी करता हूँ यहाँ से और वापस आऊँगा तो आप देखोगे यहाँ पर आपको एक इवेंट दिख रहा है टेक्स्ट कॉपीड, ठीक है। डेटा लेयर में आपको एक इवेंट दिख रहा है यहाँ पर टेक्स्ट कॉपीड, और यहाँ पर आप देखो अभी इस इवेंट के ऊपर कोई भी टैग फायर नहीं हो रहा है, बट हम लोगों को GA4 का इवेंट टैग फायर करना है। बट उससे पहले अगर मैं डेटा लेयर में जाऊं तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आपको यहाँ पर एक चीज दिख रही होगी क्लिपबोर्ड टेक्स्ट, और जो भी मैंने कॉपी किया था, मैंने ये चीज कॉपी की थी यहाँ पर, देखो इट्स मोर से लेकर लिविंग तक। तो अगर मैं वापस आ जाऊँ यहाँ पर तो आप देख सकते हो इट्स मोर से लेकर लिविंग तक जो भी मैंने कॉपी किया था वो यहाँ पर है। तो अगर इस चीज़ को मुझे GA4 के अंदर भेजना है तो उस बात को समझो, उसके लिए हमें वेरिएबल्स के अंदर ये इंफॉर्मेशन चाहिए, या ये जो कॉपीड स्ट्रिंग है ये हमें वेरिएबल्स के अंदर चाहिए। तो अभी हमें यहाँ पर ये डेटा लेयर में तो दिख रही है, बट अगर मैं वेरिएबल में देखूं तो वेरिएबल में ये जितने भी हमारे वेरिएबल्स यहाँ पर हैं, जैसे आप देख रहे हो वीडियो वाले वेरिएबल्स हैं, स्क्रॉल वाले हैं, क्लिक वाले हैं, जितने भी वेरिएबल्स हैं हमारे प्री डिफाइंड वेरिएबल्स हैं, और इन वेरिएबल्स के अंदर कहीं पर भी आपको क्लिपबोर्ड टेक्स्ट का जो वेरिएबल है वो नहीं मिलेगा। तो गाइस अब हमें क्या करना है, हमें एक कस्टम वेरिएबल बनाना है डेटा लेयर टाइप का, ताकि हम इस वाली वैल्यू को उस वेरिएबल के अंदर स्टोर करा सके, फिर डायनेमिकली इस वैल्यू को हम GA4 में जो हमारा इवेंट टैग होगा उसके साथ पुश कर सके। बात क्लियर हो गई। तो अब सबसे पहले जो हम लोगों ने किया, क्या किया, यहां पर हम लोगों ने एक टैग बनाया, कस्टम एचटीएमएल टैग, जो कि बेसिकली एक इवेंट लिसनर है, जो कि टेक्स्ट कॉपी इवेंट को जो है वो कैप्चर करेगा। बट उसके साथ साथ हमें एक वेरिएबल बनाना पड़ेगा जो हमारा कॉपी टेक्स्ट है उसकी स्ट्रिंग को सेव करे। तो मैं यहाँ वेरिएबल्स में आ जाऊंगा क्विकली और यहाँ पर हमें नीचे आना है, ठीक है, न्यू में यहाँ पर हमारे यूजर डिफाइंड वेरिएबल्स में जाना है और यहाँ मैं डेटा लेयर वेरिएबल और इसका मैं नाम यहाँ पर रख देता हूँ क्लिपबोर्ड टेक्स्ट, ठीक है, और इसको मैं फिर से कॉपी कर दूंगा क्योंकि इस वेरिएबल का नाम भी हम लोग वही रखेंगे। तो ये नाम हो गया और यहाँ से मैं डेटा लेयर वेरिएबल जो है वो सेलेक्ट कर लूंगा। यहाँ से यहाँ पर आपको दिख रहा है डेटा लेयर वेरिएबल और डेटा लेयर वेरिएबल का हम लोग नेम रख देंगे और इसको हम लोग सेव कर देंगे यहाँ पर, दैट्स इट, ठीक है। उसके बाद गाइस हम लोगों को जो इवेंट हुआ है हमारा उसको भी हमें एज ट्रिगर बनाना है। तो मैं ट्रिगर पे आकर न्यू के ऊपर क्लिक करूंगा और यहां पर मैं लिख दूंगा टेक्स्ट कॉपीड और यहां से हम लोग कस्टम इवेंट सेलेक्ट कर लेंगे और जो इवेंट का नेम था हमारा वो मैं यहां से कॉपी कर लूंगा। आप देख रहे हो ये हमारा इवेंट का नेम है, ये देख रहे हो आप, text copied is the name of event. मैं इसको कॉपी कर लूंगा, यहां पर मैं बना देता हूं और ये कस्टम इवेंट्स है हमारे, ठीक है। तो मैं इसको सेव कर दूंगा। Now will come back to the tags section और यहां से हमें एक GA4 का टैग बनाना है। तो इवेंट हो गया, GA4 हो गया और इसका नाम हो गया टेक्स्ट कॉपी। और टैग कॉन्फ़िगरेशन में जाएंगे, GA4 का इवेंट सेलेक्ट करेंगे, अपने GA4 की मेजरमेंट आईडी सेलेक्ट कर लेंगे, बहुत ही सिंपल है ये। और इवेंट का नेम मैं लिख देता हूं यहाँ पर टेक्स्ट कॉपी, ये हमारा इवेंट का नेम है टेक्स्ट कॉपी। और ये कब होगा, जब हमारा टेक्स्ट कॉपीड वाला जो इवेंट है वो होगा। और इस इवेंट के साथ हमें कुछ पैरामीटर्स भेजने हैं जो कि कॉपी टेक्स्ट है हमारा पैरामीटर, मतलब जो हम लोग इस स्ट्रिंग की बात कर रहे थे कि जो चीज़ भी कॉपी हुई है उसको भी हम भेजना चाह रहे हैं, तो उसके लिए हम डायनेमिकली यहाँ से जो हमने कस्टम वेरिएबल बनाया था, ये देखो डेटा लेयर का वेरिएबल हम लोगों ने बनाया था क्लिपबोर्ड टेक्स्ट, इसको हम लोग भेज देंगे। हम लोग सेव करेंगे इसको, प्रिवेंट डिबग करेंगे और उसके बाद हम लोग डिबग व्यू में जाकर देखेंगे GA4 के कि ये वाला जो इवेंट है ये सही तरीके से वहां पर हमें दिखाई दे रहा है नहीं, और उसके बाद हम कंटेनर को लाइव कर सकते हैं। देख रहे हैं कितनी सिंपल सी प्रोसेस है और चीज़ों को हमें समझना है। मैं वापस यहाँ पर आ जाऊंगा GA4 के अंदर और मैं पहुंचूंगा सीधे कॉन्फ़िगर में, ठीक है। कॉन्फ़िगर में जाने के बाद हम यहाँ से पहुंच जाएंगे सीधे डिबग एंड डिबग व्यू में और यहाँ पर अभी हम लोग देखेंगे कि हमें वाला जो इवेंट है वो दिखाई देगा। तो इसके लिए मैं यहाँ पर आ जाऊंगा और इसको मैं करता हूँ कॉपी, ठीक है। मैंने इसको कॉपी किया, इस बार मैंने three four three B H K और ये वाली जो लाइन थी ना इसको मैंने कॉपी किया। मैं वापस आऊँगा यहाँ पर एंड विद इन सेकेंड्स अभी आप देखोगे आपको ये इवेंट जो है वो यहाँ पर दिखने लगेगा। ये देखो यहाँ पर आपको दिख रहा है ये टेक्स्ट कॉपी, और मैं अगर इसके ऊपर क्लिक करूं तो जो पैरामीटर हम लोगों ने कॉपी टेक्स्ट किया था उसके अंदर देखो आपको ये सारी चीजें दिख रही हैं। अगर आप इस कंटेनर को लाइव कर देंगे तो ये पब्लिश हो जाएगा और फिर आपको आपके जो इवेंट्स वाले सेक्शन है उसके अंदर ये सारी रिपोर्ट्स दिखाई देंगे। ऐसे बहुत सारे मज़ेदार ट्रैकिंग के ऑप्शंस अवेलेबल हैं with the help of GTM और पावर ऑफ जावा स्क्रिप्ट की हेल्प से। आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आ रहे होंगे। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर करें। जो नए प्लेलिस्ट वगैरह की रिक्वायरमेंट है उसके सजेशंस देने के लिए आप लोग कमेंट सेक्शन में जो है वो मेंशन कर सकते हैं। अब हम नए स्टूडियो में शिफ्ट हो चुके हैं, कोशिश कर रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा आपको वीडियोस जो है और कोर्सेज जो है वो दिए जा सकें। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.